आज के नए वीडियो में आपका स्वागत है। आज हम Harsingar के पौधे के बारे में बताने वाले हैं कि Harsingar का पौधा कटिंग कैसे आप घर में ग्रो कर सकते हैं। तो आप मेरे वीडियो में नए हैं तो चैनल को कर दें सब्सक्राइब और बेल आइकन को दबा दें, और इसी तरह वीडियो आपको हमारे चैनल में देखने को मिल जाएंगे, तो बेल आइकन को ज़रूर दबाइएगा। चलिए आज वीडियो को हम स्टार्ट करते हैं। तो Harsingar का पौधा आप घर में इसे कैसे लगाएं, इसके बारे में हम कुछ जानकारी आपको देने वाले थे। तो इसका आप पौधा मोदी सरकार राम मंदिर में भी लगाए हैं।
एक खास काम और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने किया। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने भूमि पूजन जिस जगह पर होनी थी ठीक उसके पास ही एक पारिजात का पौधा भी लगाया। यह पौधा बहुत खास होता है, इसे दूसरे हिस्सों में Harsingar नाम से भी जाना जाता है। यह
ये पौधा बहुत शुभनीय पौधा है। इसका यदि पत्ता, ये पौधा आपको छूने के लिए मिल जाएगा तो आपका शरीर में ताजगी आ जाएगा, इतना शुभ पौधा है। और इसका तो पत्ता का वर्णन बहुत है। इसका पत्ता का तो आपको हम वीडियो में बताए ही हैं कि मतलब इसका वीडियो हम बनाए हैं कि इसका पत्ता खाने से क्या फ़ायदा है, और इसका गांछ में, घर में गांछ लगाने से आपका घर यदि क्या बोलते हैं वास्तु दोष का यदि कोई दिक्कत है तो इस इससे भी करता है दूर। और ये फूल आपको देता है ठंडा में। इसका फूल यदि एक भी फूल मिल जाए ना, उसका घर में लगाएं तो इसका सुगंधी घर को खुशबू से महका देता है। तो ये पौधा जो है, ये पौधा ठंडा में ही फूल देता है, और इसका फूल जो है रात में खिलता है और दिन में सारा बिखर जाता है। तो इसका पौधे के बारे में हम आपको बता रहे थे कि इसका कटिंग आप कैसे लगाएं। तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं। तो आप जब भी इसे कटिंग करें तो इसको आप नीचे से करें, इसे नीचे से करें। तो देख सकते हैं हम इसका कटिंग करने वाले हैं। इसका कटिंग इतना बड़ा तो हमें नहीं लगाना है क्योंकि गांछ को हमें ग्रो करना और पत्ता का सारा इसे निकाल देना है। पत्ता इसलिए हम हर बार बोलते हैं निकालने के लिए कि ये पत्ता विटामिन सारा ले लेगा, इसलिए हम पत्ता को निकालने बोलते हैं। यहाँ से देखिए कंची फेंक रहा है, हम इसे नहीं निकालेंगे, पर हम इसे पत्ता को निकालेंगे ज़रूर। कुछ पेंसिल टाइप का आप ले लें, पेंसिल का आकार का इस तरह कटिंग ले लें और यहाँ से आप काट दें इसे।
पत्ता सारा निकाल ही दे तो बेटर रहेगा, पर यहाँ कंची है इसलिए हम नहीं निकाल पा रहे हैं इसको। आ, इसे कर ले आप दो टुकड़ा। जब भी पौधा लगाएं तो दो कटिंग, तीन कटिंग, चार कटिंग ज़रूर लगाएं। कुछ आप नहीं हो तो बित्ता से नाप लें, एक बित्ता का ही होना चाहिए। तो ये हमारा एक बित्ता का ही है। और कटिंग इसे लगाना कैसे है, इसे हल्का हल्का छील लें इसके मदद से, ताकि पौधा को आसानी रहे, जल्दी से ग्रो हो जाए। कमेंट में बोला जा रहा था कि Harsingar का पौधा कैसे लगता है, तो इसी के लिए हम आज ये वीडियो बनाने वाले हैं। इस तरह छील लें, फिर इसे भी <clears throat> इस तरह छील लें। <clears throat> इसके नीचे आप हल्दी लगा लें। हल्दी इतना इतना डीपली हल्दी डाल दें और इतना डीपली हल्दी डाल दें। यदि हल्दी का समस्या, हल्दी नहीं है आपके घर में, तो आप अलवीरा ज़रूर लगाएं। आप अलवीरा ज़रूर लगाएं। अलवीरा इस तरह लगाएं, या तो आप इसे पूरा अलवीरा आप डाल भी सकते हैं इस तरह। इस तरह आप अलवीरा डाल भी सकते हैं, तो जल्दी ग्रो होता है इसे। इस तरह आप या तो इसका रस लगा दें या इसी तरह आप अलवीरा डाल दें। तो इसे हम लगाएंगे कहाँ पर, जो ये मेरा Harsingar का पौधा है हम इसी के नीचे लगा देंगे। और इसे हम हम हर बार बताते हैं कि इसको जब हम कन्वर्ट करेंगे तो कम से कम दो से अढ़ाई महीना के बाद ही हम दूसरा गमला में हम कन्वर्ट करेंगे। तो इसे हम डाल भी देते हैं और ये गांछ का हम प्रूफ भी दिखाएंगे कि इसका कटिंग लगता है। तो अभी किसी का मदद से, रड का मदद से हम इसे लगाएंगे। इस जो गांछ है Harsingar का, हम ठीक इसी के नीचे लगाएंगे। तो थोड़ा हम इसे कोड़ लेते हैं।
गमला हमेशा खाली रहे। ये जो गांच है ऊपर भाग गया है तो हमारा गांच में धूप भी आ रहा है और इसके नीचे से एक गांच दो गांच ग्रो हो सकता है और ग्रो करके आप दूसरा गमला में लगा सकते हैं। इसी कारण हम बोलते हैं आप जब भी गांच ग्रो करें तो आप गमला यदि खाली है, इतना बड़ा गमला है खाली है, इसके नीचे आप लगा दें। जब आपका गांच ग्रो हो जाए तो आप दो से अढ़ाई महीना के बाद आप दूसरा गमला में कन्वर्ट कर सकते हैं। इसी के कारण हम बोलते हैं आप गमले में ही खोस दें। हर होता क्या है कि हर किसी के घर में अवेलेबल गमला नहीं रहता है और मट्टी लाना है, ये लाना है, इसके कारण से गांच नहीं लगा पाता, अस्कत से नहीं लगा पाता। जब आपका गांच ग्रो हो जाएगा तो आपको खुद ही मन करेगा कि नहीं मेरा गांच ग्रो हो गया, तो आप इसके लिए गमला मंगाएंगे, मट्टी मंगाएंगे, सारा चीज़ मंगा के आप लगाएंगे। मन में होता है कि नहीं गांच ग्रो होता नहीं, क्या करेंगे लगा के, इसलिए हम बोलते हैं हर गमला में ही <clears throat> खोस दें आप। दो छेदा कर दिए हैं, अब इसको हम इसमें डाल देते हैं, आराम से ये गांच ग्रो हो जाएगा। ये ये भी हम डाल देंगे, चार इंची के फासला में हम डाले हैं। ये गांच ग्रो होना ही होना है। अब इसका हम प्रूफ देंगे कि इसका हम गांच दूसरा गमला में खोसे हुए थे, वो गा, गांच हो चुका है। तो चलिए, Harsingar का पौधा आपको दिख रहा है, देख सकते हैं ये गेंदा का फूल है। इसमें हम सारा गेंदा का फूल कटिंग करके लगाए थे, तो अब हम इसको उखाड़ के आपको दिखाते हैं। Harsingar का पौधा देख सकते हैं, यह Harsingar का पौधा है, इसका जड़ भी आपको दिख ही रहा होगा। हमारे ये ज़्यादा दिन नहीं हुआ है, ये कम से कम पंद्रह दिन हुआ है। और यहाँ से देख सकते हैं आप जड़ फेंक रहा है, यहाँ है जड़, यहाँ जड़ है और यहाँ जड़ है। आपको धो के दिखा देते हैं, इसलिए हम देखिए आपको धो के दिखा रहे हैं। यहाँ पानी है और ये हम धो के दिखा रहे हैं, आपको जड़ दिख ही रहा होगा। ये हमारा गांच पंद्रह दिन का है, इसलिए हल्का हल्का जड़ आया है। देख सकते हैं वाइट वाइट यहाँ पर है, यहाँ पर यहाँ पर वाइट वाइट है, हल्का हल्का जड़ आया है। देख सकते हैं यहाँ पर ही आया है, जहाँ गांच का जो गांठ होता है वहाँ पर ही हल्का हल्का जड़ आया है।
अब इसे हम कन्वर्ट करेंगे कम से कम तीन महीना के बाद, क्योंकि ये गाछ जो है जल्दी ग्रो नहीं करता है। हाँ, मरता नहीं है ये है, पर गाछ जल्दी ग्रो नहीं करता है। दो से अढ़ाई महीना या तीन महीना के बाद ही हम इसको दूसरा गमला में कन्वर्ट करेंगे। कम से कम उतना बड़ा गमला होना चाहिए। ये गाछ बहुत बड़ा होता है, दरख्त होता है, इसलिए उतना बड़ा गमला में हम लगाए हुए हैं। इतना बड़ा गमला कम से कम होना चाहिए आपका। चाहे तो आप प्लास्टिक का ले लें, टीन का ले लें, बाल्टी का ले लें, पर इसी तरह चौड़ा गमला में लगाएं, इस तरह गमला में ना लगाएं, नहीं तो गाछ का जड़ फैल नहीं पाएगा। इतना बड़ा गमला हम लगाएं, देख सकते हैं ऊपर ऊपर जड़ आ गया है, इसीलिए हम बोलते हैं ये गाछ के लिए बड़ा गमला होना चाहिए। फिर हम देख सकते हैं इसी जगह में हम डाल देते हैं। देख सकते हैं इसका होल कहाँ है, होल होल अभी क्या, हाँ यहाँ पर है, हम इसी जगह में डाल देते हैं। दो से अढ़ाई महीना के बाद या तीन महीना के बाद हम इसे ग्रो करेंगे, इसे हम दूसरे गमला में कन्वर्ट करेंगे। तो आपको मेरा वीडियो कैसा लगा, लाइक कर दें, सब्सक्राइब कर दें। धन्यवाद।